आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ फरवरी के महिने में लगाई जाने वाली सब्जियों के बारे में आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे गमली या ग्रो बैग में फरवरी के महिने में उगाई जाने वाली उन 30 अलग अलगतर है की सबजियों के बारे में जिन्हें आप अपने home garden या terrace garden में उगा सकते हैं इस वीडियो में मैं आपको जो 30 सबजियां है उनके नाम बताऊंगा उनको उगाने का तरीका बताऊंगा उन्हें कैसे लगाया जाता है उसका तरीका बताऊंगा साथ में किस साइज के गमले में आपको लगाना है इसकी जानकारी भी आपको मिलेगी वीडियो पूरा देखिएगा अगर आप गर्मियों में सबजियां उगाना चाहते हैं तो फरवरी का महीना बहुत अच्छा होता है क्योंकि यह महीना सर्दियों का आखरी महीना होता है और इस महीने पर आप गर्मियों की जो सबजियां है वो लगाना सुरू कर सकते हैं फरवरी में की जाने वाली गाडनिंग को स्प्रिंग गाडनिंग भी कहा जाता है इस समय जो है दिन थोड़े गर्म होने लगते हैं और राते थोड़ी ठंडी होती हैं यह समय बहुत अच्छा होता है हमारे गार्डन में सब्जियों वाले पॉद्धे लगाने के लिए तो चलिए जाते हैं फरवरी के महिने में लगाई जाने वाली सब्जियां कौन है खीरा गर्मियों में खाने में बहुत अच्छी लगती है और फरवरी का महीना बैस्ट महीना है खीरा होगाने के लिए खीरा लगाने के लिए आपको जो grow bag लेना है वो बड़ा लेना है 18 वाई 18 इंच का grow bag बहुत अच्छा होता है उसमें आप 3-4 खीरा के पौधे लगा सकते हैं खीरा लगाने के बाद इसे किसी creeper net या मचान का सहारा आपको देना होगा और बीज लगाने के लगभग 70-80 दिन बाद आपको खीरा तोड़ने को मिल जाएगा दूसरी हमारी सबजी है भिंडी जिसे आप फरवरी के महिने मोगा सकते हैं भिंडी भी गर्मियों की सबजी है और बहुत अच्छी होती है फरवरी महिना इसका सुरुवाती महिना होता है जब आप इसे लगा सकते हैं भिंडी को सीधे ही grow bag में लगाया जाता है मतलब इसके बीच को सीधे ही मिट्टी में लगा दीजिए भिंडी लगाने के लिए जो grow bag है वह 15 बाई 15 इंच का लीजिए उसमें 3-4 आप भिंडी के पौधे उगा सकते हैं भिंडी लगाने के लगभग 50-55 दिन बाद आपको हार्वेस्ट करने मिल जाएगी और अगर आप 2-2 महीने के गैप से भिंडी लगाएंगे तो लगातार आप भिंडी हार्वेस्ट कर सकते हैं काफी लंबे समय तक चलती है अगली हमारी सबजी है टमाटर टमाटर जो की खाने में बहुत अच्छा लगता है हर गाडनर्स का सपना होता है कि उसके गाडन में टमाटर हो तो आप टमाटर भी फरवरी के महीने में लगा सकते हैं इसके पहले पौदे बनाने होते हैं जब पौधे बन जाएं तो इसे किसी बड़े ग्रो बैग 12 बाई 12 इंच की साइच के ग्रो बैग में लगा दीजिए एक ग्रो बैग में एक पौधा लगाएं लगभग 70 से 90 दिन बाद आपको टमाटर तोड़ने को मिल जाएगा अगली हमारी सबजी है मिर्च जिसे आप अपने होम गाड़न में फरवरी के महीने में लगा सकते हैं मिर्च के भी पहले पौधे तयार किये जाते हैं जब पौधे बन जाएं तो आप 12 बाई 12 इंच के ग्रो बैग में एक मिर्च का पौधा लगा दीजिए मिर्च के पौधे से मिर्च मिलने में भी आपको 70-90 दिन का समय लग जाएगा अगली हमारी सबजी है तर्बूज जैसे watermelon कहते हैं तर्बूज गर्मियों में खाने में बहुत अच्छा लगता है और इसे भी आप अपने home garden में होगा सकते हैं फरबरी के महिने से तर्बूज लगाना सुरू कर सकते हैं इसके बीच को सीधे ही आप गमले की मिट्टी में लगा दीजिए बड़ा grow bag लीजिए 18 वाई 18 इंच या फिर 24 वाई 24 इंच का grow bag लेंगे तो बहुत अच्छा आपको result मिलेगा तर्बूज को completely तयार होने में 70-90 दिन का समय लग जाता है और एक तर्बूज के पौधे से आपको 2-4 अलग तर्बूज मिल सकते हैं उससे जादा भी मिल सकते हैं तो 3-4 पौधे लगा लिजिए उतने में आपको काफी अच्छे तर्बूज मिल जाएंगे अगली हमारी सबजी दूसरी कहें खर्बूज खर्बूज एक फल है और जिसे हम मस्क मेलन भी कहते हैं खर्बूजा भी लोग कहते हैं ये भी तर्बूज की समय ही आप उगा सकते हैं और इसमें भी आपको सेम केयर करनी है 24 x 24 इंच का ग्रोबेग ले लीजिए या फिर आप रेक्टेंगलो ग्रोबेग में 36-36-12 इंच का ग्रोबेग ले सकते हैं उसमें आप खर्बूज के बीज लगा दीजिए खर्बूज को भी मैच्योर होने में 70-80 दिन का समय लगता है और फिर आप इसे हार्वेस्ट कर सकत आइगे तो इस कटेस्ट आपको बहुत ही अच्छा मिलेगा अगली हमारी सबजी है पालक पालक को पूरी गर्मी उगाया जा सकता है और गर्मी में पालक उगाता हूँ पालक के बीजों को सीधे ग्रोबेग में लगाना है ग्रोबेग की हाइट लगभग 9 इंच लीजिए चोणाई ज्यादा लीजिए 24 बाई 9 इंच का ग्रोबेग बहुत अच्छा है पालक लगाने के लगभग आपको 50 से 60 दिन में हार्विस्ट करने मिलेगी अगली हमारी सबजी है धनिया जिसे आप होम गाडन में फरवरी के महीने में होगा सकती है धनिया के बीज बे सीधे ह लगाईए एक धनिया की वेराइटी है अर्ली कोरियंडर जो की 30 दिन में ही तैयार हो जाती है बहुत अथी वेराइटी है अगर आप इसे गर्मियों में होगाना चाहें तो जरूर ट्राइ कीजिए आपको बहुत अच्छा जल्ट मिलेगा अगली हमारी सबजी कहें ना की कि एक हर्व है पुदीना फर्वरी से आप लगा सकते हैं इसकी कटिंग भी आप लगा सकते हैं बेज से भी पुदीना होगा सकते हैं दोनों ही मैथट का जो वीडियो है मेरे चैनल पे पब्लेस है आप वोई देख लिजिए और एक बार आपने पुदीना लगा दिया तो स अगली हमारी सबजी है करेला करेला एक बेल वाली सबजी है और गर्मियों में करेला बड़े आसानी से होता है करेला के सीधे बीज आपको लगाने है ग्रोबेग 18 वाई 18 एंच लीजिए चार पौधे आप उसमें लगा सकते हैं करेले की बेल को क्रीपन नेट पर फैला दीजिए लगबग 70-80 दिन बाद आपको करेले तोड़ने मिलने लगेंगे अगली हमारी सबजी है लॉकी लॉकी को भी आप फरवरी के महिने में लगाना सुरू कर सकते हैं इसके लिए आपको 24 भाई 24 इंच का ग्रोबेग लेना है एक ग्रोबेग में दो आपको पौधे लगाने हैं लौकी के कम से कम चार पौधे लगाईए ताकि इसमें male और female फूल एक साथ आपाएं ताकि आप इसमें hand pollination कर पाएं कई बार अगर pollination नहीं होता तो लौकी के जो छोटे फल हैं वो काले पीले होकर सूख कर गिनने लगती हैं समस्या से बचने के लिए ज़्यादा पौधे लगाईए और जब फूल आएं तो hand pollination कीजिए अगली हमारी सबजी है गिल्की गिल्की भी गर्मी में बहुत अच्छी होती है फरवरी के महिने में आप अपने home garden में गिल्की भी लगा सकते हैं सीधे ही बीज ग्रो बैग में लगाने हैं अठारा बाई अठारा इंच का ग्रो बैग अच्छा होता है गिल्की की बेल होती है तो इसकी बेल को भी creeper net पर फैला दीजिए लगभग सत्तर से असी दिन बाद आपको गिल्की तोड़ने मिल जाएगी अगली हमारी सबजी है तोरई तोरई भी गिल्की के समानी होती है और सेम ग्रो बैग में आप लगा सकते हैं लगभग तोरई को भी हर्वेस्टिंग में 80-90 दिन लगते हैं फिर आप इसे तोड़ सकते हैं अगली हमारी सबजी है चुकंदर, अब चुकंदर को लगाने के लिए grow bag की गहराई जादा नहीं चाहिए, 6-9 इंच का grow bag sufficient है, चोडाई आप जादा ले सकते हैं, 24 वाई 6 इंच, 24 वाई 9 इंच के grow bag अच्छे होते हैं, चुकंदर के सीधे बीज मिट्टी में आप लगा सकते या फिर आप इसके पौधे भी बना सकते हैं, दोनों में थर्ट सही होती है, चुकंदर को आप दो तरह से इस्तमाल कर सकते हैं, इसके पत्ते हारवेस्ट कर सकते हैं, वो भी खाने लाइक होते हैं, और बाद में चुकंदर भी आपको निकालने को मिल जाएगी, अगर आप बड़ी चुकंदर चाहते हैं, तो फुल सुनलाइट में इसके पौधे रखें, अगर आप चुकंदर के पत्ते हर्वेस्ट करना चाहते हैं तो सेडी एरिया में भी आप चुकंदर को लगा सकते हैं, अगली हमारी सब्जी है, मूली, अब दो तरह की में लगाता हूँ, ए अगली हमारी सबजी है ब्रोकली अब फरवरी का महीना ब्रोकली लगाने का लास्ट मन्त है अगर आपके एरिया में गर्मी जादा होती है तो ब्रोकली के आप अभी बीच से पौधे बना लीजिए और फिर उन्हें बड़े किसी ग्रो बैग में लगाईए बारा बाई बारा पत्ता गोभी भी आप फरवरी के महीने में लगा सकते हैं इसके पहले पौधे बनाये जाते हैं फिर एक पौधे को बारा बाई बारेंच के ग्रो बैग में लगा दीजिए पत्ता गोभी हार्वेस्ट करने में आपको लगभग तीन महीने का समय लग जाएगा तब आप इ ये मुझे बहुत पसंद हो और आपको भी खाना यसे पसंद होगा नीचे कमेंट्स कर मुझे जरूर बताएं फ्रेंच बीज को आप फरबरी के महीने में लगा सकती हैं सीधे ही बीज को आपको मिट्टी में लगाना है ग्रोबैक 24 बाइ 12 ले लिजिए बहुत अच्छा होता है 5-6 french beans के पौधे आप बहां होगा सकती है बुस बेराइटी की french beans आप लेंगे तो उसमें काफी अच्छी fruiting होती है french beans की एक खासियत है बुस बेराइटी में आप इसमें बहुत ज़्यादा fruiting होती है दो से तीन वार harvest लेंगे उसके बाद पौधे अटा दीजिए नए बीज लगा लीजे तो आपको continue एक-एक महीने के अंतर से फ्रेंच बीज लगानी होगी और फरवरी के महीने में आप इने लगा सकते हैं अगली हमारी सबजी है जुकिनी जुकिनी एक exotic vegetable है जिसे आप अपने home garden में होगा सकते हैं फरवरी का महीना आप मान के चलिए कि आपको जुकिनी पसंद है आप वह लगा सकते हैं खाने में कद्दू के जैसे ही इसका taste होता है अगली हमारी सबजी है कद्दू अब कद्दू को भी आप जो है फरवरी के महीने में लगा सकते हैं कद्दू लगाने के लिए बड़ा grow वैग लेना है 24 वाई 24 इंच या 21 वा आपको grow वैग में लगाना है और जैसे ही इसके जो पौधे उग जाएं तो इन्हीं सहारा दीजिए किसी लकडी का लगभग 70-80 दिन बाद आपको इसकी गवार फली की जो फलियां है वो तोडने मिल जाएंगी अगली हमारी सबजी है तिंडा जिसे आप मोम गार्डन में सकते हैं फरवरी का महिना बहुत अच्छा है तिंडा जो है गर्मियों में ही होता है तो तिंडा के सीधे बीज आप लगा दीजिए ग्रो बैग में तिंडा की भी बेल होती है इसकी बेल को फैलाईए और फिर इसमें बहुत जल्दी लगभग 50-60 दिन में तिंडा लगने इसके बाद हमारी सबजी है गाजर जो कि आप फरवरी के महिने में बहुत अच्छे सी हो जाती है गाजर में ध्यान रखें कि इसके बीज का जर्मिनेशन थोड़ा हाड होता है जब भी आप गाजर की बीज लगाएं तो कुछ समय तक मौस्चर को मैंटेन रखें अगर एक लाल भाजी बड़े आसानी से गर्मियों में हो जाती है ग्रो बैग आपको 24 वाई 6 या 24 वाई 9 लेना है बीजों को सीधे मिट्टी में लगा देना है और लगबग लगबग 45 से 50 दिन लेती है लाल भाजी पहली हार्वेस्टिंग में और इसकी आप multiple time हार्वेस्ट ले सकत लाल भाजी की तरह आप लगा सकते हैं बड़े आसानी से ये हो जाती है तो इस तरह से आप जो है अपने home garden में फरवरी के महिने में ये जो मैंने कुछ सबजीयां बताई हैं 28-30 इन्हें लगा सकते हैं इसके अलाबा आप बहुत सारे फूल भी फरवरी के महिने में होगा स अपने terrace garden में कौन सी सबजीयां लगाने जा रहे हैं उसके बारे में भी बताएं इन सारी सबजीयों को लगाने के लिए मिट्टी बहुत अच्छी बनाएं बेल ड्रेन पोसक तत्तों से भरपूर मिट्टी में जब आप इन पौदों के बीज लगाएंगे तो आपको बहु कौन सी सबजी सबसे ज़्यादा पसंद है उसके बारे में भी मुझे कमेंट्स कर बताएं आज की वीडियो में इतना ही मिलते हैं आप से किसी अगले वीडियो में तब तक के लिए हैपी गाट में